हाँ जी स्टूडेंट्स आज जसी बार्मी क्लास दी सेक्शन सी दी पंजमी स्टोरी दा बाबल स्टेड यूनियन जिसनुके मुलक राज अनांजी ने लिख्या होया है उस दी कॉंप्रिहेंसिव इक्स्पलानेशन अते अनालेसिस कॉंटिन्यू करांगी एहे साथी इस स्ट दा तीसरा वीडियो होएगा स्टूडेंट्स मैं दोनों दसना चाहांगा के मैं स्टोरी दी पहली वीडियो दे विच मैं जे तिन पेज जिस दे विच पेज नंबर 151 152 ए तिन पेजिज मैं कवर किते सी उमीद है के यह पहला वीडियो तुसी जरूर देख्या होएगा ज 154 155 ए तिन पेजिज कवर किते सी उमीद है के इसदा पार्ट वीडियो भी तुसी जरूर देख्या होएगा जेकर तुसी नहीं देख्या ता मैं उपर इसदा लिंक तो अनू पर वाइट कार रहे हां हां जेकर तुसी यह दोने वीडियो पहला माले देख्या हैं स्टूड प्लस वन अते प्लस टू क्लासिज दे जनरल इंग्लिश आते इलेक्टिव इंग्लिश दे बहुत सारे वीडियो बनाए होए हां इना वीडियो नू देखन देले तुसी यूट्यूब दी सर्च बारते जाके दीपकसूद लव लर्निंग टूली टाइप करो रिजल्ट व मैं वीडियो बनाए हां वो शामिल हां प्लेइलिस्ट वाले सेक्शन दे जाके तुसी सारियां प्लेइलिस्ट प्रापत कर पाऊंगे जिमें के क्लास 12 दी प्लेइलिस्ट चोथे नमबरते हैं इसते तुसी जाके जदो वीडियो फुल प्लेइलिस्ट करोंगे ताथ उनू क्लास 12 दियां सारियां वीडियोज मिल जान गियां। इसे तरह तुसी बाकी क्लास 11 उना दी प्लेइलिस्टे जाके सारियां वीडियोज प्रापत कर सकते हूं। इसे तरह मैं क्लास 11 दे क्लास 12 दियां ग्रेमर दियां वीडियो लिस्ट बनाई होई है। ता ओ सारियां वीड लव लर्निंग तूलीड चैनल ते जरूर विजट करो। Students, अगे स्टोरी कंटीनू कर देया, Chandu negotiated the deal about the bicycle with an assurance that seemed to me a revelation of his capacity for business, such as I had never suspected in him from the reckless way he spent his money. Chandu ने जिस तरह के उसने कहा सी के मैं एक साइकल लओंगा लाला हुकम चांदे जुआरी बेटे तू, तो उन्हों याद होना, पहला स्टोरी विच उसने लेखकनों दस्या सी के मैं लाला हुकम चांदा जो जुआरी बेटा है उस तो पांजर पे दे विच मैं साइकल खरीद दूँगा, ता बिल्कुल उसने विच ने होई किता, चंदू ने सोदा किता, नेगोशेटी द डा डील, एदा मतलब है के सोदा करना, ता उसने सोदा किता, बाइसीकल बारे विदाने शोरेंस दा मतलब उसने पकीगाल किती सोदेच के पांजर पे दन मैं दोओंगा ते तू मैंनू बाइसिकल देई ता मैंनू आए लगया के उस विच बिजनस करन दी कपैस्टी है आए रिवीलेशन, रिवीलेशन दा मतलब मनू जाहिर होया के चंदू बिजनस भी कर साथा विकोज उसने एक बहुत वदिया सोदा किता सी हलाके मैं इस चीजनू कदे उस दे विच नहीं सी जानेया क्योंके ओह अपना जड़ा पैसा कमांदा सी बड़े ही रेकलेस वेदेनाल, रेकलेस वेदा मतलब है लापरवाहीनाल देखो चंदू पैसे दा कमांदा सी, में ती था बहुत लेकिन उब लापरवाहीं भी करदा सी पैसे भी खर्च गारदा सी, ता मैंनू कदे लगया नहीं सी, क्यों इस तरहा दा बिजनस दी डील कर लेगा, लेकिन उसने कर ली, ता बहुती वदिया चीज लगी मैंनू, and then he said to mean confidential voice, अधे जदो उसने हे डील कर ली, मतलब के साइकल लेले, हुकम चांदे मुंडे दो पंजर पेच, फिर उसने बड़े ही confidential अवाज दे विच, नो confidential दे अपर 24 नमबर पाया है, आपा glossary दे विचे कर लेने है, confidential दा मतलब है, meant to be kept secret, confidential दा मतलब ओ चीज जिसनू के दिच रखना हुंदा है, जाहिर नहीं करना, थोड़ा लोको ओके रखनी है, ता उसने एक confidential voice दे विच, पेट परी अवाज दे विच मेंनू केहा, you wait for another day or two, केंदे तू एक या दो दिन हजे, wait कर, I shall show you something which will make you laugh as you have never laughed before, केंदे मैं तननो कोई कजही चीज दिखाउंगा, जी जदो कोई एहजी गल अपनो अपना friend कहे, के मैं तनो एहजी गल दसनु जिजना तनो बड़ी हासी आओ, पर इक दो दिन चे दसनु तो आपनो तो कितो रहा जानता है, ता सेम आही गल, किदे नाल हुई लेखक ने, ता लेखक ता कहन दा, मुनता हुनी दस, I insisted, इंसिस्ट जदा मतलब हुनता है, बेसबरा हुना, क्योंकि उसने गली है जी कही सी, के मैं तनो एक दो दिन चे है जी गल दसनु जी तनो बहुत आसा होगा, मेरा जड़ा बेसबरा पन सी गा, ओ और तिक्खा हो गया सी, उस excitement दी रिदम दे नाल, excitement दा मतलब उस जोश दी, रिदम दे क्योंकि उनो कुछ है, जा जा रहा है सी, कोई खास खम करन जा रहा है सी, ता मैं अंदर तक excitement नाल, जोश नाल पार गया सी, ते फिर मेर तो रहा नहीं गया, मैंने कहता के मननो था हुनी दस भी, करना की चानना है तू, No, you wait, ता फिर देखो चंदूने मना करता के नहीं, त जेहा सीकरेट है, जेहा सिरफ बारबरी जान सकता है, नाई जान सकता है, तू नहीं जान सकता है, तो नहीं जान सकता है, तो उन्हें इक बजा अर्थ जी पाती, ता उस दी मननो सिख्या लाएं दे, you hold it while I get on it, कहां दे, तू इस नू पकड, ना उते, it किनू कहा गया है, साइकल नू कहा गया है, साइकल नू कहा गया है, साइकल नू दिखान देवे कहा, के तू इनू पकड, जदो मैं इस दे उपर चड़ा, get on it दा, मतल मैं इस दे पकड, and I think it will be alright, ते मनू लाद है, सारा कुछ सही हो जुगा, ता इस पेरे दे विच, सानू ये पता लगया, के चंदू ने पांजर पे दे विच, साइकल खरीद लिया, लाला हुकम जादे जवारी मुंडे तो, ते हुनो साइकल लेखकों लाया, ते लेखक नू कुछ कह अचरे साइकल थे ता कुछ तरिका नी होया, my father learned to ride from the peg at the back, के अचरे मेरे पीताजी ने था पिछे करियर थे बैग के साइकल सिख्या, ते मेरे प्राने इसनू सिख्या है, पेला उसने पैडल संतूलन बनाया, फेर उसने साइकल सिख्या, ते तू सिद्धा ही साइकल थे च Father is a top heavy baboon, said Chandu, हुने गलना सुनके, Chandu हु लेखकनु की कह रहे है, के तेरा पिता था सिरे दा लंगूर सी, ना बबून था मतलब ऐसे लंगूर हुन्दा है, अथे 25 नंबर थे लिख्या हुया, Uncivilized Person, Glossary दे विच Uncivilized Person लिख्या है, बबून था मतलब, Uncivilized Person जिसनू And your brother is a long-legged spider, तेरा प्रा लंबिया लगताँ वाला spider सी, मकडी, spider मकडी नो कहा जन्दे ना, ताइना गलना तो बच्चों पदा लादा है, के चंदू बहुत हासे में खोल करन वाला इंसान है, I, he continued was born, my mother tells me upside down, देखो उनो four की कह रहे है, चंदू ही कह रहे है, के चंदू न मैंनों दसे है, के मैं दा पुठा पैदा हुया थी, upside down दा मतलब हुन्दा है, उल्टा, पुठा, देखो इस तो पहला लेखा कने, चंदू नो कहा न, भी तुवे कि में साइकल सिख रहे है, एतानी साइकल सिखन दा तरिक का, भी मेरे पिता जी ने ता आया है, साइकल सिख Concentrated with admiration on the brilliant sheen of the polished bars, I lost my grip and Chandu fell on the other side with a thud along with the machine. मैं ते आंदेनाल साइकल लुए देखन लागया, ते पकडवाल मेरा कुई ते आनी रहा, I lost my grip, ता मैंने पकड़ अपनी खोती, and Chandu fell on the other side, आते चंदू दुझे पासे, गिर गया, विदा थड, तड़ा मकर के, थड़ा मतल हुन्दा है, तड़ा मकर के, along with the machine, मशीन देना from the shop of the shahukar, where several peasants congregated round the figure of the landlord, कैंदे हुन हसा चडपया जी, peels of laughter दा मतलो हसा चड़ना, कित्हों shahukar दी दुकान तो, shahukar दी दुकान दे कोले यो साइकल सिखन दी प्रैक्टिस कार रही सेगे, ता shahukar ता नू बता है, बच्चे ओ, थनुराम पेला आया सी, थनुराम दी कोले यो खड़े सी, ता ओथे किसान भी खड़े सी, peasant दा मतलब किसान, congregated round दा मतलब हुन दे कठे होना, ये कठे होये सी, क्योंके ओथे landlord भी आया सी, बिजाय चंद भी उत्ती बैठा होना, ता ओधे आड़े दौले कठे होये सी, shahukar दी दुकान दी, and then the shahukar could be heard shouting, ते ये रास्कली, son of the iron age, तरती थे बोज, break your bones and die, बदिया तरी हड़े तुटन ते मरे तुँ, देखो, ए गला नाल चंदो नू, शahukar कहके बला रहे है, ये अपस्टार्ट, नो अथे अपस्टार्ट दा मतलब है, कल दा नवाव, कल दे नवाव, बढ़े फिर दा नवाव, देखो, जदो भी चंदो नू, एहे वड़े लोक देख़ देने, तक कदे चंदो दे बारे, ओना दे मुहां चो, चंगियां गला नी निकल दिया, माडएं गला निकल दिया, गाला ही निकल दिया, जादके स्टुडेंट्स उसी पूरी स्टोरी पढ़ी है, चंदो ने कदे विद शेम दे नाल शरम दे नाल थले कार लिया सिर and muttered an oath at me muttered दा मतलो हुंदा है होली होली बोलना अते ओह मिननू कुछ होली होली बोलेया you fool, मुरख, you are no good कहां दे, तू भी चाज़दा है नी बस एन नहीं बोलेया हो किनू बोलेया लेखकनू उने शाहुकार नो कोई जवाव ने देता सिरफ अपने फ्रेंड नो नहीं कहा, मुरख, तू भी चाज़दा है नी बस, इस तो ज़्यादा उसने कुछ नहीं कहा तो तूसी एथों चंदू दे, पेशेंस उननू देख साग देऊ though I had thought that he would grip me by the neck can give me a good threshing for being the cause of his discum feature हलाके मैं ए सोचे आसी, हुना थे आय दा मतलब लेखकतो है हलाके मैं सोचे आसी, के ओ मनू फड़ूगा neck तो, गर्दन तो फड़ूगा अथे मनू चंगी, चंगा कटापा चाड़ू अधे मेरे थे good threshing, good threshing दा मतलब चंगी कुट मार करूगा मेरे नाल क्योंके ओ दे इस discum feature now discum feature दे ओपर पच्ची नंबर पैदा मतलबा confusion, वी जड़ा वचरा गिरेया हो ता, अलाके गिरेया था महीं है ना, विकोज मेर तो पकड़ नी होई cycle दी हो, वी जड़ा गिर गया था यह जड़ी उस दे गिरंदा जड़ा कारण बनेया ता मनू ऐन लगया के शायदो मनू भड़के कुट्टू और होया की he looked at me, उसने मेरे वाल देखिया smiled embarrassedly सिरफ उसने smile किती मेरे वाल देख के शरम जी दे नाल, एंड साइड़ा दे के हा we will see who has the last laugh आए और दे देखांगे ता वक्ती दसुगा के अखीरला हसा कौन हसू मैं हसू या ओ हसनगे एथे भी उसने लेखक नाल एदना दी कोई गल नी किती कुट मार करन दी या इवन के उसने कोई लेखक नू माड़े बोल भी नी बोले उनने सिरफ एना किया लेखक नू के देदा वक्ती दसुगा भी कौन हसुगा मैं हसुगा के ए हसनगे एथे देदा मतलब कौन है लेखक नी है देदा मतलब है शाहुकार हनूराम लेंडलोर्ड बिजाये चंद अथे बाकी जड़े उथे पैजन्स खड़े सी जड़े के उसनू गिरदा देखके हसे सी आई विल होल्ड दा मशीन टाइटली दिस टाइम हुन देखो लेखको उसनू कहरे है इस वारी मैं जड़ा है साइकल है नू टाइटली फड़ूंगा मतलू मैं नू गिर नी देन दा देनू आई साइड अर्नेसली मैं उसनू गंबी इर्था नालके हा और आई पिगड इट अप फ्रॉम विर इटले अते मैं इसनू चक लिया जिथे है पैई सी इट दा मतलू मैं थे की है साइकल ता गिरी होई साइकल मैं ने चाके सारी अंगला कही है येस ब्रेक यूर बोन्स यू स्वाइन केमदार लेंड लेंडोर्ड काल ता उते लेंडोर्ड विजाय चंद भी पहुंचे हम देजी ता उसनू दुबरा साइकल दे बैट दोए देखके तब जाय चंद जड़ा लेंडोर्ड है जमीदार है वो कह रहे है हाँ अपनी हडियां तरवा यू स्वाइन गाल कटके कह रहे है उनू डॉन यू केर चंदू सेट टू मी पर चंदू मनू की कह रहे है परवाना करे ना दी यू जड़े गाला का ड्रेने ना दी परवाना कर इगाल किनू कह रहे है लेखक नू कह रहे है I will show them मैं दसूंगा है ना नू भी मैं की है I will show them चंदू कह रहे है है and he mounted the bicycle as I exerted all my strength to hold it tight then he said let go I released my grip he had pressed the paddle with a downward pressure of his right foot hard and as the wheels revolve he swayed dangerously to one side the pattern तो बाद जदो चंगी तरह बैठ गया हो तो उसने कहा के पकड़ छाड़ दे लेखक ने पकड़ छाड़ती फिर उसने paddle press किता जदो लेखक ने पकड़ छाड़ी है paddle press किता उसने कि मैं निच्चे दी pressure लाके अपने सजे पैर दे नाल hard जदो जदो प्रेशर लगाया तो उसने नाल जखके कमड़े स्टाट हो गई ही स्वेड स्वेड दा मतलब इक पासे चुकिया मतलब है थे ही दा मतलब है चंदू dangerously बहुत ही खतरनाक तरिक्के नाल एक साइड थे चुकिया to one side but he had pushed the other paddle now पर क्योंके उनो cycle ते जम के बैठा सी था दुझे पासे उने paddle चलाना start करता the machine balance तो दे नाल की होया के machine balance होगी inclining to the right a little अपने सजे पासे थोड़ा चुकदे होई मैं देख्या I saw Chandu lift his rump ता मैं देख्या के Chandu ने अपनी rump थोड़ी जी उपपर उठाई now rump ता मतलब 27 नमबर ते लिख्या होया बटक ता lower part सड़ा जड़ा बोड़ी दा हुंदा उसने उसी rump केने है ता हो cycle तो उपपर उठ्या from the saddle saddle हुंदी है काठी ता काठी तो हो उपर उठ्या in the most frightening manner ते बहुत ही ड्राउने तरिक्के जिदनार उठ्या काठी तो उपर उठ्या काठी तो उपर उठ्या cycle चलांदी कोशिश करदे ता आगाम करण दी कोशिश केती जी चंदुने he hung precariously for a moment precariously फेर अठाई नंबर ते लिख्या है ता मतलब है glossary देविच इन रिस्की मैनर बहुत ही खतरनाक टांग देनाल थोड़े मुमेंट दे लेई थोड़े पल दे लेई हांग हवा विच रहा his handles wobbled dangerously जड़ा उसने अपने हथां देनाल handle cycle दा वबल वबल दा मतलब अधर उदर हेलिया dangerously बहुत ही बुरी तरिक्के देनाल he was tottering ता tottering दा मतलब हुन दामाडोल होना ता हो दामाडोल होरे हा सी at this juncture इस मोके a mixed noise of laughter and sarcasm arose from the congregation at the shop ता हो नो shop ओही शाहुकार्दी shop ते फेरी काथ कथा होया सी congregation दा मतलब हुन दा है जी कथ लोकां दा ही कथ कथा होया सी ता ओसी कथ दे विचो हसा भी आया ते sarcasm नो sarcasm दा मतलब हुन दा है जदो कोई अपने ते comment मारे उन्हों अपा sarcasm कहने है व्यंग मारे में अपनू ला के कोई गल कहे and I thought that Chandu would come to grief with this confusion if not on account of his utter incapacity ते मैं सोचया के Chandu नो वचारे नो दुख लगूगा इस confusion दे करके नो confusion के डिया है जड़ा उते sarcasm होया ते जड़ा laughter होया है लोका ने जड़ा मजाग बना रहे सी Chandu दा ते उस ते व्यंग कर रहे सी अधे करके मैंनो लगया के Chandu नो दुख होगा incapacity दा मतलू होंदा है जदू आपा किसे चीज नो करन दे विच असमर्थ होई होनू कहनदे है तर लेखक नो आए लगया के Chandu नो शायद ओदा दुख है ना ना लगया कि मेर तो साइकल नी चलाया गया पर एदा दुख ज्यादा लग जाद है जड़े उस्ते व्यंग मरे जा रहे ने तो उस्ता हासा बड़ाया जा रहे है बाया क्योरियस मिरेकल होएवर Chandu's feet had got into the right rhythm for paddling and his handle had adjusted itself to his stiff hands पर केंदे एक miracle होया ना miracle दा मतलब होंदा है जी कृष्मा पर एक क्रिश्मा होया के चंदू दे जड़े feet से गे ओहो right rhythm चागे एक proper rhythm चागे चाल चागे for paddling paddle होदे चलान लगे होदे feet अते होदे handle भी adjust होगे stiff hands दे and he rode with me running behind him अते ओहो चलानदा रहा cycle ride off दा मतलब होंदा है चलावना किसी चीज़नू है न ते मैं उसे पिछवीचे बाज रहा सी bursting myself with enthusiastic शाबाशे ते मैं उच्ची उच्ची पूरे जोश देना लोनू की गह रहा सी शाबाशे शाबाशे ता ए words लेखा कह रहे है चंदू नू साइकल चलान दे होई देखके इस पहरे देविच देखो चंदू साइकल चलान देविच कामयाब हो गया पहली attempt देविच हो गिरिया लेगिन दूसरी कोशिश देविच हो कामयाब हो गया ते जड़े लोकी हो उसे कमेंट बाजी कार रहे सी उसे हस रहे सी हुण और चुप सी परलेखक चंदू नू शबाशियां दे रहे हाँ एक अद्दा मिल जाके उसने फेर ट्रिक दुबारा रिपीट किती के रहे ट्रिक हो ही काठी तो उपर उठिया ते साइकल चलाया दुबारा उसने यही करतब करके दखाया तो आई वास वेरी एगर तो शेयर दा जोई ओफिस नूवली एक्वाइड स्किल हलाके केंदे मैं बड़ा एगर सी उत्सुख सी के मैं जड़ी उसने ही नमी स्किल सिखी है उसनू जोई करा आई डिड़न सी चंदू दा नेक्स डेए तो मैं अगले दीन चंदू नहीं देख्या एज़ वास बिंग टिकन तो सी में उसनू चंदू झा रॉला that he would show me the joke he had talked of the other day पर तीसरे दिन उसने मैंनू बलाया कालफोर दा मतरूं दा बलाना ते उसने कहा कि मैं ओ जोक तेनू सुनाओगा जिस दे बारे मैं तेनू पहला एक दिन कहा सी ता याद करो बच्चो स्टोरी दे विच पहला उसने कहा सी मैं तेनू जेही गाल दसुँगा जिदिन आल तेनू एनना हसा होगा के तू जिन्दगी जी निकादे हसा हसया होएंगा ता अजो उसे हसे दी गाल कर रहे है I followed quickly ता मैं ते जीनाल होदे को ले गया asking the while ते मैं उसने पुछया tell me what is it all about के की है मनू जल्दी थास look he said hiding behind the oven of the village porter ता ओ अपने आपनू एक पिंड़ दा जड़ा कुमे आर है ता पोटर दा मतलो हुन दा बच्चे कुमे आर ता उत्ता नु पता है कुमे आर देखोले एक पठी भी हुन दी है try and see who's there केंदे कोशिश करते 10 हो थे कौन है I explored the various faces for a moment I was quite baffled ता मैं सारे तरह तरह दे चेरे आनू explore किता मतलो हुन नू मैं देख्या आते एक पल दे ली I was quite baffled ता baffled दा मतलो हुन दा confused के मैं थोड़ा जा confused जा हो गया only the peasant sitting round waiting for the landlord केंदे सिरफ किसान बैठे ने ते ओहो वेट कर रहे ने landlord दी जमीदार विजायचंदी वेट कर रहे ने मैं कहा look again idiot मुरक दवारा देख he said and see अते देख दा landlord is there केंदे लैंडलोड दा बैठा हो थे विजायचंद दा बैठे his long jarred face dirtied the white scum of his unshaved beard ते अन्नाल देखेंदा उसदी दाड़ी बढ़ेनी होई दाड़ी देख किड़ी किड़ी उगी होई है ते उसदी बड़े सारे जबाडे आले मूनों पूरा हो खराब कर रही है dirtied the white scum now scum दा मतलब dirty outside layer जड़ी चीज किसनों खराब करे हो नों कहनदे ने ha ha I shouted hilariously कहनदे मैं उची उची हसिया struck by the contradiction of the big thick moustache which I knew the landlord died with the prickly white brush on his jowls कहनदे होनों उसदी चेरे ते एक दरादी contradiction जी सी क्योंके होदी जड़ी मुच्छा सी moustache दा मतलब होन दा जी मुच्छा उन ओहो ता उसने देखो रंगिया होना सी with the prickly white brush on his jowls मुच्छा उने रंगिया होना सी किया landlord died died मतलब रंगिया होना ता उन दा चेरा देखो बड़ी बड़ी दाड़ी होई विया देखो landlord दी मुच्छा उने रंग रखिया है डाई कर रखिया ता बड़ी पैड़ाजा लग रहे है इस करके उसने देखक लेखक बहुत उची उची हाज़ा है हाँ हाँ आय रोड मैं उची देखके फिर हसिया आ सिक लाइन कहना मनू है याद करो इस स्टोरी दा जड़ा landlord है ओहो काफी muscular है अपा जदो शुरू च लैंड़ोड बारे पड़े ऐसी बरली है बरली शबदा ऐसी होदा मतलब कि काफी होदा cut the cut है muscular है, मजबूश रीर्द है ता ओदा चेरा भी naturally काफी वड़ा है लंबे जबाड़े है ता उन्हों उसनों sick line कह रहे है, बिमार शेर भी लुक सीड़ी कहने याई लग रहे है जिमे उहो बहुत ही ज़्यादा लग रहे है वान चंदू ता चंदू ने उन्हों चुपकर रहे है जमे पाश कर दें अन्हों वान किता सचेट किता don't make our own, कहने रोला ना पा मेक आरो मतलल हुद है भाच्चे तो रोला पाना एक फ्रेज है तो असनू रोला पान तो वर्ज रहे है बटलू कर दा शाहुकार पहला तू लैंड ड़ोड वाल देख्या शाहु करवाल देख, he looks like a leper with a brown tinge of tobacco on his walrus moustache, which I once used to trim. केंदे देखो, इक लेपर दी तरह लग रहे है, लेपर दा मतलल हुन दा है, जुनों कोड लग गया हुए, कोडी कैसा दे है है न? क्योंकि टबाको पिन दा है था, टबाको दा brown color भी उस दे, moustache ते लगया हुए, उस दिया मुच्छा ते लगया हुए, ओ, हुन मैं मुच्छा हुन उस दिया trim कर दा सी, पर हुन देखो मुच्छा दा की बन गया, मुच्छा हुन उसने trim न कितिया, याद करो हर्ताल थे है, चंदू हरताल थे है था, पिछले कई दिना तो, ओ, किसे दी भी शेव नी कर रहा है, किसे दी भी हजामत नी बना रहा है था, लोग कांदे हुलिये बिगड़ गे, पहला हुलिया साने देख्या, लैंडोड दा, हुलिया बिगड़े हुए, सिकल लाइन वरगा लग रहे है ते आज अड़ा साड़ा शाहुकार है, एदा भी हुलिया बिगड़े हुए है, नाओ यू रन पास दा शोप एंड काल, बीवर्स, बीवर्स, ते कांट से अनिधिंग तो यू, कहनदे हुन तू एक गम कर, कहनदे तू पजया पजया, दुकान दे मुरों दी जा, अते कह बीवर्स, बीवर्स ना, बीवर्स दा मतलब के हुनदा बच्चे हो, बीवर्स ना, एक तरह दा जानवर हुनदा है, उद बिलाव कहनदे है, उनू, चुहे वर्गा हुनदा है, थोड़ा जा चुहे तो मजबूत हुनदा है, ता एदा दा बढ़या होया शाहुकार, ता इ नंबर ते है जी, ग्लॉसरी देवी चे आया है, ता मतलब है, इंपल्सिव रैश, जोदो आपा एकदम कम कर दे हैं, बीना किसे सोचे समझे, ता उसन वसी इंपेटस केने है, हून कहने है, मैं एकदम एक कम किता, क्योंके मैं डिसाइपल सी गा, चेला सी, डिसाइपल दा मतलब है, जी, चेला, किदा चेला सी, इंपिष चंदू दा, इंपिष फेर कती नंबर ते दा मतलब है, मिस्चीवियस, में CVS दा मतलब शिरार्ती ता शिरार्ती चंदू दा मैं चेला सी ते मैं एक दम हो कम किता जो मैंनो कहा गया ता मैं बीवर्स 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 केंदा होया I shouted as I ran past the shop to the edge of the platform by the bunny entry ता मैं शोब दे अगोंदी लंगया इथे तक गया प्लैटफोर्म दे अंत तक जित्थे के एक बोड़ दा द्रखत लगया है उत्थे तक मैं बीवर्स बीवर्स ऊध बिलाव ऊध बिलाव केंदा होया छेड़ दा होया शाहुकार्नो लंगया दा पैजेंट उवर गैदर राउंद धा शोब बरस्ट आउट लाफिंग For they had noticed the strong growth on the elders faces क्योंके उनने शाहुकार दे चेरे थे बड़ी सारी दाड़ी देखी सी वाल ओदे देखे बड़े बड़े होए वे उननों भी ओदा दे यो बीवर वर गई लग रहा थी पर क्योंके Though they had not dared to say anything ओह एनी हिम्मद निसी कर सागदे क्योंके उनना दा मतलव यही सी के हाँ वर गई लग रहे है जो लेखक पजदा होया केंदा जा रहे है Catch him, catch him, the little rock shouted the शाहुकार शाहुकार हुन उच्छी बोल दाजी उन शाहुकार को होना है? फानूराम दानू पता है ओगंदा है नूँ फड़ो है नूँ फड़ो दा little rock ए जड़ा चोटा बदमाश है नूँ फड़ो He's in the league with that barber boy चंदू ओच चंदू दे नाल मिलिया हुए है ता स्टूडेंट देखो He's in league with that barber boy चंदू ए सेम डायलोग मारे आसी पंडित परमानन ने जड़ो लेखक ने कहा सी चंदू नूँ वितनू जाके पंडित परमानन नूँ दास के मैं जड़िया है कपड़े वितर कपड़े नी पाई हुए डॉक्टरां दे ये वधिया कपड़े है ता सेम ओही डायलोग शाहुकार फेर मार रहे है के चंदू दाई साथी है नूँ फड़ो But of course I had climbed up the बनियान ट्री पर बिना शक मैं फटाफट बनियान ट्री ते चड़ गया जदो मनू लगया के मनू फड़न गया है For which I jumped on to the wall of the temple फेर मैं ओथों नाली मंदर दी कंदद उपर चाल मारी and shouted हते चिलाया My slogan at the priest ता मैं फेर ओही अपना स्लोगन नारा चलाया के डा नारा ओही बीवर्स बीवर्स किनू देखके at the priest ता उस मंदर देविच पंडित परमनद बैठा होना ता ओधी विधाड़ी आई हुई सी ता उनू भी देखके मैंने फेर बीवर देखके मैंने फेर बीवर्स किनू देखके जड़े उच्छ वर्ग दे लोक उना दे फेमिली मेंबर्स परिवार दे मेंबर्स बीगन टू गिगल विद लाफ्टर के अधी ओवी हसन लगपे गिगल विद लाफ्टर दा मतलो हनदा है अधा शैबी अपिरेंस अफ दा ग्रेट वन्स शैबी अपिरेंस अधा मतलो हनदा है पद्दी जी अपिरेंस देखके उन दे चेरें दे जड़े हुलिये बिगड़े होई सी के वड़े वड़े दाड़ियां करके या वड़े वड़े वालां करके उना दे चेरें जो बुरा हाल होया वैसी उना थे हुलिये देखके, सारे उना थे हसन लगे, कौन-कौन, उच्छे कराने थे लोग भी थे उना थे फैमिली मेंबर थी, and made rude marks about their persons, अते उना थे rude, पदे जे remarks गल्ना भी बनानिये शुरू करतीया, यानि कि जडिया गल्ना किसे टाइम चंदू थे लग दे वनग दिया जांदियां सी, चंदू और ब्रे बोले खंद लोग दे वन भी गल्ना चल पी ये तोड़ लेडॉट थी, तू रन अवे विद संबड़ी। तक एवी कहा गया कि जड़ी लैंड़ॉड दी वाइफ है। उसाठा लैंड़ॉड को ना भी जाये चंद। उधी पतनी ने उन्हों तमकी दिती। थ्रैटन दा मतलब तमकी देना। तू रन अवे विद संबड़ी। के मैं किसे हो ना लपाजू। क्योंके बिंग यंगर दान हर हस्बेंड बाई 20 यर्ज ओ अपने हस्बेंड तो वी साल चोटी सी। यंगर दा मतल चोटी सी। She had born with him as long as he kept himself in trim. ता ओहो जिनी देर तक उसने अपनी trimming करके रखी दाड़ी दी। मतलब के दाड़ी शेव बनाके रखी। ओधो तक उसने उसनु सेहा, बाउन विदा मतलब उनु सेहा, किसने लैंडलोड दी का रलीने कीनू? लैंडलोड नू, विजाय चनू. बट वज न दी सीमा तो बाहर, रीकंसीलेशन दा मतलब ऐसे समझोता हम ता हम ता स्टूडेंट्स इकदर आना चन्दू ने वधिया बदला ले लिया, यो ही बिजाय चन्द है जिसने का रहनी सी बढ़न दिता चन्दू नू, आज देखो तुसी बिजाय चन्दे का अरदा हाल की है, गुडब बिजनस इन टाउन दूरिंग दिस देज, कैदे चन्दू ने एना दीना दोरान, इना दीना दोरान शहर दे वी जाके चंगी कमाई किती, बदिया बिजनस किता, and saved money, पैसे भी बचाय, इवन तो, ही बट नू अने नमे कपडे भी खरिदे, और नू तूल्स पर ह आज भी चंदू लेखक नाल उनने ही जुड़या है जिनमें पहला सी नहीं ता सी पूलिस नू फड़ादांगे उनू क्योंके उसने breach of the peace शांथी पांग कीती है पिंड़ दी मतलगे उसने वन दी मानू कहा के तू अपने पूत नू समझा के साड़े करांचा के साटी दाड़ी बनावे साड़े वाल बनावे नहीं ता सी हो सनु पूलिस नु भढामागे क्योंके ने पिंड़ दी शांती पंग करती बट चंदू स मदर हैट फॉर दा फर्स टाइम इन हर लाइफ टाजदा एज ऑफ प्रोस्पेरिटी पर चंदू दी माने जिंदगी च पहली वारी पैसा देख्या सी गा क्यों हुन पैसा कमा रहा सी चंदू शेयर जाके सेव कर रहा सी पैसे कमा कमा के अपनी मानू दे रहा सी पहला दा देखो बहुत ज़्यादा घृबबी सी न अप आई भी जान दे हैं के दोने मापुत कित्थे रहन दे सी एक शेड़ दे निचे जिथे आपा पचे उन रखने उत्थे उचारे रह रहे सेगे ता हुन पैसे आन लगे प्रोस्पेरिटी दा मतलो खुशाली कर चाहुन खुशाली थोड़ी जी आन लगी पैसे करके and she told them all what she thought of them अधे जदों फेर जड़े पिंडदे वड़े वड़े रे शाहुकार वर गयाने थानूराम वर गयाने बिजाये चंद ने चंदूदी मानू केहा कैसी तरे पत्वनू जेल चल पादांगे ता फेर उसने उनानू सारे नू दास्ता told them शीदा मतलव एथे चंदूदी मातों है ते देम दा मतलव वही सारे शाहुकार थानू राम विजाये चंद उननू सारे नू दास्ता के ओहो उना बारे की सोच दिया इना लेंग्वेज उस पाशा दे विच इवन प्लेनर दैन that in which she had always addressed them जड़ी पाशा चोणा नल पहला तो बोल दी सी ओदे नलो भी क्रत पाशा चोणा उनू जवाव दिता याद करो जिस टाइम चंदूदी माता बारे पैरा आया सी उससे सने दस्या सी चंदूदी मान निमी जातना सबंद राख दी सी उससे नल बहुत ही माड़ा विती रहा वी साला तो पहला तो हुंदा आ रहा सी लेकिन उसने हमेशा डटके खड़ी सी ओना दे विरूद ते उनून चंगियां सना दी सी आज भी फेर उना नूँ उसने खरियां-खरियां सना मतलब है के पाई जड़ा तो अड़तो कुछ हुंदा कर लो मेरा पुतता एहीं करू जिम्हें कर रहे है then they thought of getting the barber of verka to come फिर उना ने ये सोचिया किना ने ओही पिंड़ दे बड़े बड़े याने ने ये सोचिया के चलो अपा वेर का पिंड़ जड़ा नालदा पिंड़ा हो दे नाई नूँ आपा बला लिये and attend them तांके वो आके सानू attend करे साथी दाड़ी वगरा बनावे and offered him an anna आते उना ने उसनू इक anna offer किता वी हजामत आसी तनू इक anna देमांगी instead of the two pies that they usually pay to चंदू दो-पाइस किनू देंदे सी हो चंदू नू तब तनू पहला बटा पता होना चेंद है पाइस दा मतलब किया ए वन फोर्थ ओफ दा आना हुंदाए जी आन्ने दा चोथा हिस्सा इनू असी पाइस कहने है अगणा रेट करता किनू वेरका दे बारबर नू के जे दू आके साड़े वाल वगरा कटे हैं दाड़ी बनावे ता तनू असी इक काना दमांगी चंदू होएवर हैद कंसीवडा नू नोशन अबाउट इस ताइम पर चंदू दे दमागची का नमा विचारा आगया चंदू ताइम पर चंदू नमबर दे प्याजी ग्लॉसरी दे विच दमनागा तो इस ताइम पर चंदू ताइम पर पके नहीं पर बिचारा आगया नूशन आइडिया पहला भी आओए शबत कही बरी Newer than those he had ever thought of before एक नमा विचार आया जड़ा उने पहला गदे सोच्य ही नी सी Having seen the shop of Niranjan Das, the barber of the town ता उसने की देख्या के शेर ता जान दा इसी ना ता शेर एक नाई सी Niranjan Das ता नiranjan Das दी शेर दे विच दुकान सी ता उने वो दुकान देख्के हो इसी He had applied his brain to the scheme of opening a shop on the wayside at the head of the bazaar ता फेर उने अपने दमाग लड़ाया के आपा वी एक नमी दुकान ओपन करी अपने पेंट चे किथे बजार दे शुरू च सडग दे किनारे आपा एक नमी दुकान आपनी बनाई है जिमें शहर चे नरंजन दाज दी दकान है मेरी भी दकान होवे पेंट चे यह दकान के में होएगी इन पार्टनर्शिप इस कजन दी बार्बरो वेरका एंड विद धुनु एंड दी अदर बार्बर्स वीदी रेंज ओफा सेवन माइल फ्रॉम इस विलेज एह ज़ड़ी दकान होईगी एह पार्टनर्शिप चोओगी के दे नाल? उदे कजन दी पार्टनर्शिप भी होगी ओ कजन कोन है ओ ही वेरका दा बार्बर जिनु बेंड अपर कर रही हैं अदे पिंड़दे बंदे अते इक का तो नू भी है अते होर बार्बर्स भी ने सारे बार्बर रही हैं सारे नाई ने जो के उस पिंड़ दी सत मील दी रेंच ने मदलो अपनी पिंड़ दी सत मील दी रेंच जिनने नाई सी उने सारे कठे करके उना दी पार्टर्शिप दे नाल दकान खोलन दी सोची He proposed his new idea to his cousin and Dhunnu and all other barbers at a special meeting of his craft ता उसने नमा विचार सामने रखे अपने कजन जो के वेरका पिंट तो है ते तुनुनु भी अपना विचार दस्या ते होर बहुत सारे नाईयानु दस्या जो के उसने एक special meeting किती सी of his craft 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 क्राफ्ट दा मतलु कुनबा जो कुनबा जो कुनबे जिनने भी नाईय सी होना तुम बला के साथ मिल दे दारे जो आंदे सी नाई ता चंदु ने उनना नाल मेटिंग किती ते दस्या क्या आपने अपने अपने पिंट चे शॉब खोलनी चाहिं दिया है and by the gift of the gap which he had besides his other qualities of head and heart he convinced them all ता हुन देखो gift of the gap ते ती नंबर ते पे आए दा मतलब है the quality of talking on trivial issues चड़ा बंदा गल्ना बतां दा तनी हुनदा उन्हों अपा कहने है gift of the gap जिननों गल करन दी अकल होई बदिया गल कर लेंदा होई ता चंदू दा पता ही है उता गल्ना चमाहर है besides इस तो इलावा होज दिया होर भी quality सी, head and heart तमाग तो भी सोचदा सी, दिल तो भी सोचदा सी ता ये सारे त्रिक्यां दे नाल उसने चंदू ने उना सारे आनू convince करता अपने विश्वास चले लेया, किना सारे आनू? सारे नहीं आनू जननोंने meeting च बलाया ऐसी that it was the time that the elders of the village came to them to be shaved के पिंड़दे जड़े वड़े वड़े रे ने ओहो उना कोले खुद चलके यान shaving करान दे ली rather than they that they should dance upon their lords and masters ना के अपने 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 अपनी दुकान ते आवे इस गाली उसने सारे आनू त्यार कर लिया ते की होया जी बिलकुल होई होया उसने अपनी दुकान ओपन कर ली पिंट ते उस दुकान दा नाम की रख्या राज को डिस्टिक बार्बर ब्रदर्स है ड्रेसिंग और सेविंग सलून ता एसी जी चंदू दी दुकान दा नाम ते उस तो बात की होया लेकिन अंत चो नहीं कैसा फैसला लेया जिसना लिक वड़ा चेंज आया ताहीं लेखक ने इस चैप्टर दे शुरूज कहा सी के जोके पारत दे जड़े न्यू मेकर्ज ने ओना विचो चंदू इक है बिल्कुल है जी विकोज उसने कजिहा कम स्टार्ट किता जड़ा कदे किसे ने सोचे नी सी जड़े पुर्खे देखो जा जाके कराँच वाल कर दे सी दाड़ियां बनना दे सी पर उसने नमा ट्रेंट शुरू करता हून ओ आप निसी करे किसे दे जानदा आप निसी किसे दो गालां खंदा अपनी जात करके सगों आज सारे जने उदे कोले खुद चल के अंदे सी ते चंदू ने जो ली स्टार्ट किती सी वो आज तक तोर रही है एसे करके लेखक ने चैप्टर दे शुरू भी चोसनू के हासी के ही इस वन ओफ दा modern makers of इंडिया है स्टूडेंट्स उमीद है के तो अनू इस सारा चैप्टर समझ आ गया होएगा स्टोरी थोड़ी वड़ी सी मैंनू इस दे तिन वीडियोस बनाने पए ते मैंनू उमीद है के तुसी ये सारे तिने तिने वीडियोस जरूर देखे होंगे स्टोरी दे एंड दे विच मैंना सारे वीडियोस दे लिंक तो अनू प्रवाइड कर रहे हां ते मैं तो अनू सारे अनू पील करदा हां के तुसी ये वीडियोस से जाके एस सारे वीडियोस से आननाल देखो ताके आउन वाले जड़े अपने short answer question वाले वीडियो ने अते long answer वाले वीडियो ने उतनु सारे समझ आजा जान चंगी तरह उमीद है के तुस्सी ये सारे वीडियो ज़रूर देखोंगे फिर किसे हो और नमे वीडियो नाल मिल देयां जी तन बात